एवरीवन, स्वागत है आप सबका easy online trick and mix up knowledge YouTube channel में। आज मैं आज की ये वीडियो लेके आई हूँ YCM यूनिवर्सिटी के TY BA के स्टूडेंट के लिए स्पेशली। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ रेड बटन प्रेस करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बाजू में जो घंटे का आइकन है उसे ज़रूर प्रेस करें। इससे मैं जो भी वीडियो बनाऊंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाएगा और आप सबसे पहले मेरी वीडियो देख सकेंगे। तो मेरे जो TY BA के स्टूडेंट मित्र है वो ये वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि उनके जो दो सब्जेक्ट है PSY 308 और PSY 395, इन दो सब्जेक्ट की एग्ज़ाम 29 और 30 सितंबर को रखी गई है। और मुंबई और मुंबई, रायगढ़, ठाणे और पालघर ऐसे मुंबई के आसपास के आने वाले ज़िले के जो भी स्टूडेंट है उन सब के लिए यह एग्ज़ाम NASHIK के K. T. H. M महाविद्यालय में रखी गई है। तो उन सब स्टूडेंट को जानकारी मिले उसके लिए एक नोटिफिकेशन लगाया गया है, ऑनलाइन अपलोड किया गया है, यूँ कह लीजिए। अभी नोटिफिकेशन कैसे देख सकते हैं इस पे मैंने दूसरी वीडियो बनाई हुई है, तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहाँ से आप ये वीडियो को नोटिफिकेशन कैसे देखें इसको देख सकते हैं। फिलहाल मैं आपको इन दो सब्जेक्ट के एग्ज़ाम के बारे में जानकारी देना चाहूँगी नोटिफिकेशन के हिसाब से। नोटिफिकेशन में के हिसाब से ऐसे है कि इसमें दो फ़ोन नंबर दिए गए हैं। एक है डॉक्टर गांगुड़े, नंबर है zero nine four two three six nine six triple seven और दूसरा नंबर है श्री आगवण nine double eight one zero two seven two four two. जैसे नोटिफिकेशन है आप देख लीजिए, ये पूरा नोटिफिकेशन जो है मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ स्क्रीनशॉट उसका। उसमें ये दोनों नंबर फ़ोन नंबर दिख रहे हैं मेल आईडी के साथ, आप देख रहे हैं डॉक्टर गांगुड़े और श्री आगवण, ये दोनों फ़ोन नंबर है, इसको आप ध्यान में ले लीजिए। इन दोनों नंबर पे आपको एग्ज़ाम के दो दिन पहले यानी कि 27 और 28 तारीख को फ़ोन करना है और कोई एक टाइम पहले आपने फिक्स कर लेना है कि हम इस टाइम पे एग्ज़ाम देंगे। तो ये 27 और 28 को फ़ोन करके अपना टाइम फिक्स कर लेना है। और आप सबको जो है NASHIK के K. T. H. M महाविद्यालय में ना जाके, वहाँ पे आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ ना जाके इसमें ऑनलाइन माध्यम है जैसे कि जैसे कि GOOGLE CHAT, वीडियो कॉल, कॉल और जूम ऐप, ये चारों डिजिटली ऑप्शन दिए गए हैं, तो उनके थ्रू आपको एग्ज़ाम देना है, प्रैक्टिकल जाने की ज़रूरत नहीं है। तो इन चारों माध्यम से एग्ज़ाम देने के लिए सबसे पहले आपको 27 28 को फ़ोन करके अपना टाइम फिक्स कर लेना है।
ये सारे स्टूडेंट को पता लगे इसीलिए यूनिवर्सिटी के थ्रू ये एक नोटिफिकेशन YCM की ऑफिशियल वेबसाइट पे अपलोड कर दिया गया है। और साथ ही इसके साथ आप अपना ये चेक कर सकते हैं कि इसी नोटिफिकेशन में सारे स्टूडेंट का, जिनको भी ये दो सब्जेक्ट है और उनको एग्ज़ाम देने हैं, उन सारे स्टूडेंट का नेम सीट नंबर के साथ दिए गए हैं। तो आप ये नोटिफिकेशन देख ले और अपना नाम चेक कर ले और अपना टाइम जो है फिक्स करे और अपना एग्ज़ाम मिस ना हो इस वजह से ध्यान में ले और 29 और 30 को आप अपना एग्ज़ाम ज़रूर दें। आपको अगर मेरी वीडियो में कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट के द्वारा पूछ सकते हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को पता चल सके और किसी का एग्ज़ाम मिस ना हो और आप अपना एग्ज़ाम ज़रूर ज़रूर दें। एग्ज़ाम के लिए सबको मेरी ओर से बेस्ट ऑफ लक, यानी easy online trick and mix up knowledge YouTube channel की ओर से आप सबको बेस्ट ऑफ लक।